कांग्रेस की वरिष्ठ नेता Aradhana Mishra मोना हमारे साथ मौजूद है। मैम, ये बताइए, लगातार बजट की चर्चा हो रही है और विभागीय बजट की भी अब शुरुआत हो चुकी है, स्वास्थ्य और चिकित्सा को लेकर आज बात होनी है, कैसे देखती हैं, लगता है कि इस बजट में है उसके लिए कुछ?
देखिए, कहीं भी बजट में जब पूरा बजट हम लोगों ने पढ़ा है और जो विभागवार बजट कल से जिस पे कल भी दो विभागों पे चर्चा थी, आज भी दो विभागों पर चर्चा है, पर आप आज स्वास्थ्य की बात करें, आज ही देख लीजिए अखबार में निकला है कि पीजीआई में अब चिकित्सा और महँगी हो जाएगी, पचास परसेंट तक की वृद्धि जांच जांच में और उसमें दिखाई गई। तो एक तरफ तो सरकार कह रही है कि ये जनता के लिए बजट है, हम कोई नई चीज़ इसमें ना टैक्सेशन कर रहे हैं, ना हम नई कोई ऐसी चीज़ ला रहे हैं जिस पे अतिरिक्त बोझ पड़े। अभी कल ही चालीस रुपये पचास रुपये सिलेंडर पे बढ़ गए। आज पीजीआई जैसी संस्थान जो UTTAR PRADESH की अकेली ऐसी संस्थान है जहाँ पे गंभीर बीमारियों पे इलाज होता है और पूरे प्रदेश से लोग आते हैं और अगल-बगल के प्रदेशों के भी आते हैं। अगर और कौन जाता है वहाँ पे, वो सामान्य व्यक्ति जाता है जो दिल्ली बम्बई जाकर के अपना इलाज नहीं करा सकता। तो जहाँ पे आपको बजट दे करके उन सुविधाओं को और सुदृढ़ करना चाहिए, उनको और सस्ता करना चाहिए ताकि गरीब व्यक्ति इलाज करा सके, उसको आप अचानक से इतनी वृद्धि कर दे रहे हैं, तो ये तो स्पष्ट है। इसमें जो हम आरोप विपक्ष का था और सरकार कहती कि सर, विपक्ष आरोप लगाता है, तो स्पष्ट है, सामने है कि आपने अभी कल कहा मुख्यमंत्री जी ने कि ये हम जनता के लिए लेकर आए हैं बजट, सामान्य व्यक्ति के लिए, तो ये इलाज में क्यों आप बढ़ोतरी कर रहे हैं? और आज उस पर आज उसका विभागवार कटमोशन है और आज ही के दिन अखबार की सुर्खियां हैं ये, तो तो सरकार की कहनी और करनी में अंतर है।
ठीक है मैम, कांग्रेस पार्टी जो है वो आज अपना एक प्रदर्शन भी कर, करने जा रही है, जिस तरीके से आपने अभी बताया भी सिलेंडर के जो दाम है बढ़े हुए हैं, और क्या मांगे मैम उठाई जाएंगी इसको लेकर, क्योंकि कानून व्यवस्था को लेकर भी आप लोग लगातार बात कर रही हैं, अपराध को लेकर भी बात कर रहे हैं।
देखिए, बेरोजगारी एक बड़ा विषय है। आप सरकार किसी भी तरह से कोई रोड मैप नहीं बना पाई है UTTAR PRADESH में। जो बेरोजगार है प्रदेश का, आज देश का सबसे ज़्यादा युवा अगर किसी प्रदेश में है तो वो UTTAR PRADESH में है, और उसके सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो रोजगार की है। आप जब आपसे सवाल किया जाता है, आज ही सदन में सवाल किया गया तो आपने उस पर जवाब दिया कि हम प्रशिक्षण दे रहे हैं, तो प्रशिक्षित करना और उनको उनको रोजगार देना, ये दोनों अलग विषय हैं। कहाँ है वो सामंजस्य इन दोनों विभागों में कि आप रोजगार नहीं दे पा रहे उन नौजवानों को, आप स्वयं स्वीकार कर रहे हैं कि आप अभी तक उनको प्रशिक्षित तो कर पाए पर उनको स्वरोजगार और रोजगार से नहीं जोड़ पाए। तो महंगाई दूसरा मुद्दा है, पचास रुपए सिलेंडर पे के दाम बढ़ गए, सबसे ज़्यादा गृहिणी पर इसका असर पड़ा है। उसके साथ साथ जो कानून व्यवस्था है, जिस तरह प्रयागराज की घटना हुई, ये अप्रत्याशित नहीं थी। सरकार को मालूम था कि और पिछले 20 वर्षों से ये मामला चल रहा था, तो सरकार की ये गंभीरता कहाँ दिखाई दे रही है इसमें? तो हर मुद्दे पे सरकार असफल हो चुकी है।
अच्छा, दो सरकारी गनर भी मैम शहीद हो गए, कल भी एक शहीद हुआ है और आज भी देखिए प्रयागराज में जिस तरीके से बुलडोजर चल रहा है, आज भी खबर आ रही है कि एक आरोपी या उसमें जो भी मिले थे उनके आरोपियों के घर बुलडोजर चले, इसको कैसे देखती हैं मैम?
देखिए, बुलडोजर चले या क्रेन चले, बात इसकी नहीं है। पिछले पाँच साल से हम लोग बुलडोजर की चाल देख रहे हैं, पिछले चार पाँच साल से मुख्यमंत्री जी का बयान सुन रहे हैं, सदन में भी सदन के बाहर भी किया तो अपराधी प्रदेश की जेल में है या छोड़ के चले गए हैं। तो ये जो अपराध कर रहे हैं कहाँ से आए हैं?